तो क्या आपको नई ओला 2023 और पुरानी वाली ओला के बीच में दो major difference पता है नई पता है चलिए बताता हूँ तो पुरानी ओला में आपको charging pot में यहाँ पे आपको rubber cap मिलती थी जो कि आपको नई ओला में यहाँ पे देखने के लिए नहीं मिलने वाली है तो यहाँ पे आपको नई ओला में मिल जाता है already upgraded suspension जो कि आपको पुरानी ओला में नहीं मिलता था और बहुत थारे लोगों के बाए experience भी बहुत जादा खराब थे तो company ने finally यहाँ पे सभी लोगों को जो है वो free suspension अपग्रेड दे दिया है वो भी पुराने ओनर्स को तो आपने भी अभी तक अपना suspension अपग्रेड करवाया है या फिर नहीं मिरे को comment section में ज़रू से बताना और ऐसे ही more informative videos के लिए मेरी YouTube चैनल को भी ज़रू से subscribe कर लेना